क्या आपको पता है कि पुलिस की गाड़ी में लाल और नेले रंकी पत्ती क्यों लगी होती है? क्या आप धर्ती पर मौजूद उस जीव का नाम जानते हैं? जिसकी उम्र अमेरिका के गठन से भी कई ज़्यादा है? क्या आप ये जानते हैं कि दुनिया का वा कौन सा देश है जिसने सबसे पहले राश्ट्रिय गान की शुरुआत की थी? अगर आप इन सबी सवालों की जवाब जाने चाते हैं तो बनी रहे इसे वीडियो के साथ अगर आपको लगता है कि महंगे स्कूल, कॉलिज या इंस्टिटूट सिर्फ भारत या फिर बंदन जैसे विदिशों में ही मौजूद हैं तो आप बिल्कुल गलत हैं क्योंकि दुनिया का सबसे महंगा और हाई क्लास इंस्टिटूट सुजलेंड में मौजूद है जिसका नाम ली रोजी है इस आलिशान इंस्टिटूट की स्थापना सन 1880 में की गई थी जिसका डिजाइन किसी यूएफो की तरह दिखाई दिता है आसमान से देखने पर ली रोजी की बिल्डिंग और ग्राउंड सब कुछ बहुत ही खुपसुरत और आकरशक लगता है जहां बचों को हर तरह की सुभधा दी जाती है इस इंसिट्यूट में पढ़ने के लिए बच्चों को सालाना 1,366,000 डॉलर की राशी फीस के रूप में जवांकरनी होती है जो लगभग 1,97,700 भारती रुपय के बराबर है अब तो आप समझी गए होंगे कि ली रोजी को दुनिया का सबसे महंगा इंस्ट्यूट या स्कूल क्यों का जाता है जहां पढ़ना हर अमीर घर के बच्चे के बस की बात नहीं है यूं तो माता पिता की संपत्ती पर उनके बच्चों का अधिखार समझा चाता है जिसके चलते ज़्यादतर माता पिता अपने जीवन की जमा पूंजी अपने बच्चों के नाम कर देते हैं लिकिन इस दुनिया में ऐसे भी नालाइक बच्चे मौझूद हैं जो प्रपर्टी मिलने के बाद अपने माता पिता के साथ दुर्वेवार करते हैं और उन्हें बोज समझ कर उनके ही घर से बाहर निकाल देते हैं इन मामलों को ध्यान में रखते हुई भारत के सर्वोच्य नियायले ने एक खास तरह का कानून मनाया है जिसके तहट माता पिता को अपनी प्रपर्टी वापस लेने का अधिकार होगा इस सन्यम के तहट अगर कोई बच्चा प्रपर्टी मिलने के बाद अपने माता पिता के साथ दुर्वेवार करता है या उन्हें घर से निकालने की कोशिश करता है तो माता पिता के पास ये अधिकार होगा कि वह बच्चे के नाम की गई प्रॉपर्टी को वापस ले ले ऐसा करने से बुजर के परिजनों को अपने बच्चों की मारपीट और बतमीची का सामना नहीं करना पड़ेगा और प्रॉपर्टी मिलने के बाद वह अपना जीवन अपने हिसाब से जीपाएंगे या कानून प्रॉपर्टी और पैसों के लालची बच्चों के मुँपर जोरदार तमाचा है जो अपने माता-पिता को बड़ापे में मान, सम्मान और प्यारवरी जन्दगी नहीं देते हैं आज के एडवांस जमाने में हर लड़की स्टाइलिश और खुबसूरत दिखने के लिए अपने बालों की अलग-अलग तरह से कटिंग करवाती हैं लेकिन इस दुनिया में एक ऐसा भी गाउं मौझूद है जहां रहने वाली लड़कियां अपने जीवन में सिर्फ एक बार अपने बाल कटवाती हैं और वो भी बिल्कुल सिंपल स्टाइल में इस गाउं का नाम है हंगलो जो चीन में मौझूद है यहां रहने वाली लड़कियों को रियल लाइफ रेपोंजल्स कहा जाता है क्योंकि उनके बाल बहुती लंबे और घनी होते हैं हंगलो गाउं में बच्ची से लेकर बूरी महिला तक हर केसी के बाल बहुती लंबे और खुबसरत होते हैं लंबे बालो को यहां एक प्रथा के रूप में फॉलो किया जाता है जिससे एक पीडी से दूसरी पीडी को निभाने की सीखती जाती है इस अगाउं में लड़कियां 18 साल की उम्र में सिर्फ एक बार बाल कटवाती है क्योंकि इस थानी लोगों का मानना है कि 18 साल के बाद लड़की एक नई जीवन में प्रविश करती है इसलिए इसको थोड़े से बाल काट दे जाते हैं आज के आदुनिक यूग में लोग घर बैटे ही ओनलाइन फूड ओर्डर करते हैं जिससे घर तक पहुँचाने का काम डिलिवरी वॉय का होता है लिकिन क्या आपको दुनिया के सबसे बहतरीन और मेहनती डिलिवरी वॉय के बारें पता है जो ड्रैफ करने के साथ सेकडों की संक्या में फूड डिलिवर करते हैं अगर नहीं तो हम आपको बताते के इस तरह के डिलिवरी वॉय आपको सिर्फ और सिर्फ जापान में देखने को मिलेंगे जहां वो एक हाथ से साइकल चलाते हुए दूसरे हाथ में धेर सारे फूड आइटम्स को पकड़ कर चलते हैं उनका बैलेंस से इतना बहतरीन होता है कि साइकल चलाने या पैदल चलने के दौरान उनकी हाथ से एक बीब फूड आइटम नीचे नहीं गरता है बलकि वह बहुत तेजी के साथ एक ही बार में धेर सारे ओर्डर डिलिवर कर देते हैं ठीक इसी प्रकार बैलेंस की तकनीकी को अपनाते हुए जापान के रेस्टरॉंट्स में वीटर एक साथ कई ग्राकों को फूड सर्व करते हैं जिसका कोई जवाब नहीं है अब तो आप समझी गए होंगे के जापानी कार्टूनों में देलिवरी बॉय या रेस्टरॉंट के वीटर को एक साथ देर सारे आइटम्स को सर्व करते हुए क्यूं दिखाया जाता है आज तक लंबी या छोटी हाइट को लेकर कई इनसानों और जीवों ने रिकॉर्ड दर्ज किया है और अब इसी सूची में एक गाय का नाम भी शामिल हो गया है यह है दुनिया की सबसे छोटी या यूँ कहें कि बौनी गाय जो बंगलादेश की राजधानी धाका से सटे चरी ग्राम इलाके में रती है इसके बौनी गाय का नाम है राणी जिसकी देखभाल एक डेरी फार्म में की जाती है दरसल रानी गाय का जन्म सामाने बच्छडों की तरह हुआ था लेकिन एक समय बाद उसकी शारेरी के लंबाई बढ़िनी बंध हो गई इसके बाद जब डेरी फार्म के मैनेजर हसन हवलदार ने रानी गाय का चेक अप करवाया तो उन्हें पता चला कि यह गाय बौनी है बस फिर क्या था रानी का नाम गिनीज बुक आफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में दुनिया की सबसे बौनी गाय के रूप में दर्ज करने के लिए आविदन भिजा गया रानी गाय की लंबाई सिर्फ 20 इंच है और उसका वज़न 23 किलोग्राम के आसपास है जिसकी वज़े से ये बहुत ही अलग और क्यूट दिखाई देती है इतना ही नहीं इस चोटी सी गाय को देखने के लिए डेरी फॉम में रूजाना लोगों की भीड़ी खटा होती है जिसकी वज़े से रानी रातो रात स्टार बन गई अगर आप खगोली और भविशवाणी से संबंदिती चीजों पर यकिन करते हैं तो अस्टोनोमिकल किलोग के बारे में जानकारी जरूर होनी चाहिए यह एक खास तरह की घड़ी है जो चैक रिपबलिक की राजधानी प्राग में बनाई गई है इस एस्टोनोमिकल किलोग को होरूलोजियम और औरलोज के नाम से भी जाने जाता है जो शहर के मुख्य आकरशण में से एक है एक समय था जब इस घड़ी में दिखाई देने वाला टाइम सूर्य चंद्रमा नक्षत्र और गिरहों की स्थती को दियान में रखकर चलता था जो चर्च की मुख्य दीवार पर लड़काई गई है हलाकि अब यह घड़ी सालों से बंध है और इससे चलानी का तरीका किसी भी एस्ट्रोनोमर या व्यग्यानी के पास नहीं है ताकि स्थानी लोगों का माना है कि एस्ट्रोनोमिकल क्लॉक दुनिया का अंत कब होगा इस बारे में भी जानकरी दे सकती है लेकिन दुनिया भर के व्यग्यानी का आज तक ये पता नहीं लगा पाई है ये अस्ट्रोनोमिकल क्लॉक को दुनिया का अंत देखने के लिए कैसे इस्तमाल किया जा सकता है इसलिए इस गड़ी को चलाने में अभी तक सफलता नहीं मिल पाई है भारत में क्रिस्मस के मौके पर लोग घुमने फिरने जाते हैं और बाहर डिनर करके इस सत्योहार को सालिबरेट करते हैं लेकिन जापान में इस सत्योहार को बहुत ही अनोके तरीके से बनाये जाता है जहां सभी नागरिक KFC से food order करने के प्रचलन को follow करते हैं क्रिस्मस के मौके पर KFC से इतने ज़्यादा food items order किये जाती है कि लोगों को एक महीने पहले ही अपना order देना पड़ता है जिसके बाद क्रिस्मस के दिन उन्हें food डिलीवर किया जाता है इतना ही नहीं अगर कोई व्यक्ती क्रिस्मस के दिन KFC आउटलेट पर जाकर खानी का प्लान बनाता है तो उसे कम से कम दो घंटे तक लंबी लाइन में खड़े होकर अपनी बारी का इंतजार करना पड़ता है इसके लाबा जापान में क्रिस्मस के मौकर पर सभी लोग अपने पार्टनर के साथ ही घुमते हैं ऐसे में जिन लोगों के पास पार्टनर नहीं होता है वह इंटरनेट पर उसकी तलाश करते हैं अगर वह इंसान लगी रहा, तो उसे partner मिल जाता है, जिसके बाद वह बाहर Christmas celebrate करने के लिए जाते हैं, लेकिन अगर व्यक्ति को partner नहीं मिलता है, तो वह घर में ही रहता है, और Christmas celebrate करने बाहर नहीं जाता है। ये तो हम सभी जानते हैं कि दुनिया में मौजुद हर देश का अपना एक राश्ट्रगान होता है, जिसके जरीय वर राश्ट्रिय और अंतरराश्ट्रिय स्तर पर खुद को प्रस्तुत करता है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि विश्व में सबसे पहले किस देश ने राश्ट्रगान गाने की प्रथा को शुरू किया था, अगर नहीं तो हम आपको बता दें कि इस शुबकाम की शुरुवाद जापान द्वारा की गई थी, जापान का राश्ट्रगान किमगायो है, जो दुनिया के सभी राश्ट्रगानों के मकाबले छूटा है, और सबसे कम समय में गाया जाता है, विश्यो के सभी राश्ट्रगानों में किमगायों की रचना सबसे पुरानी मानी चाती है, जिससे जापानी नागरिक सन 688 से राश्टगान के रूप में गा रहे हैं अलगि साल 1999 में किम गायों को आधिकारिक रूप से जापान का राश्टगान घोशित किया गया था इसके बाद से ही दूसरे देशों ने भी राष्टगान के प्रति अपनी दिल्चस्पी दिखाई और उसकी रचना की अब आप समझी गए होंगे कि जापान सिर्फ टेकनोलोजी के मामले में ही नहीं बलकि रच्टियता को आगे रखने के मामले में भी काफी एडवांस है क्या कोई जीव किसी देश की स्थापना से भी पुराना हो सकता है जो बरतमान में भी जीवित हो इस तरह की बात पर यकिन करना थोड़ा सा मुश्किल है लिकिन साल 2017 में वेग्यानिकों को ऐसा ही एक जीव मिला था दरसली के रिसर्च के दोरान वेग्यानिकों को आर्करिटिक ओशन के पानी में ग्रीन लेंड शार्क मिली जिसे आमतोर पर ग्री शार्क के नाम से भी जाने जाता है लेकिन कि आप जानते हैं कि उस शार्क की उम्र अमेरिका से भीज जादा पुरानी थी जो धर्ती पर पिछले 392 सालों से जिन्दा है व्यग्यानिकों की माने तो इस फीमिल शार्क का जन सन 505 के आसपास हुआ था जो माइनस 1 डिगरी से 10 डिगरी सेल्सेस के पानी में जीवित रह सकती है 18 फीट लंबी यह शार्क 7200 फीट के गैराई में तैराकी करने में सक्षम है जिसका वजन कई टन है और यह 400 सालों तक जीवित रह सकती है आपको बता दे कि अमेरिका की स्थापना 4 जुलाई 1776 में हुई थी जबकि इस ग्रीनलेंड शार्क का जन सन 505 में हो गया था इस हिसाब से देखा जाए तो इस शार्क की उम्बर अमिरका से भी ज़्यादा है जो आब तक धर्ती पर सबसे ज़्यादा जीवित रहने वाली जीवों में से एक मानी चाती है यह तो हर व्यक्ती पुलिस और उसकी गाड़ी से दूरी बना कर रहना पसंद करता है क्योंकि कोई नहीं चाता है कि उसे जेल की हवा खानी पड़े लेकिन सड़क पर दौरती पुलिस की गाड़ी पर लाल और नीले रंगों की बत्ती तो आपने भी देखी हो जो आमतोर पर रात के समय पैटरॉलिंग के दौरान दिखाई देती है पर क्या आपने कभी सोचा है कि पुलिस की गाड़ी में लाल और नीली बत्ती क्यों होती है और उसके पीछे क्या वज़े है अगर नहीं तो हम आपको बता दें कि लाल रंग की बत्ती लोगों को अलर्ट करने के लिए मौजूद होती है जबकि नीली बत्ती पुलिस की गाड़ी को सभी गाड़ियों से अलग दिखाने का काम करती है तो कि रात के समय सडकों पर दोड़ने वाली हर कार में लाल रंग की बत्ती चलती है ऐसे में पुलिस की गाड़ी को अलग से दिखाने के लिए उसमें लाल के साथ नीली बत्ती लगाई जाती है अब तो आप भी समझी गए होंगे कि पुलिस की गाड़ी में लाल और नीली बती का कॉंसेप्ट क्या है और या क्यों लगाई जाती है अज के लिए बस इतना ही वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेर करें साथी चैनल को भी सबस्क्राइब करें जाहिन दोस्तो